Hello दोस्तों, हमारे सामने है मारुति सुजुकी की brezza, जिसका वेरिएंट है lxi। दोस्तों आज मैं आपको इसको इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि इसका lxi variant दोस्तों इतना Value For Money है जिसे आप खरीदने के बाद बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करोगे। तो दोस्तों मैं संदीप, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel motor insas में। अगर दोस्तों चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों आज बात करते हैं इस कार के बारे में डिटेल से। तो दोस्तों पहले बात करेंगे इसके फ्रंट से। तो दोस्तों कार फ्रंट से कुछ ऐसी दिखती है जहां आपको सेंटर में सुजुकी का लोगो देखने को मिल जाता है, उसी के साथ दोस्तों क्रोम भी देखने को मिलती है। तो दोस्तों मैं पर्सनली बताऊं तो मुझे फ्रंट से कार बहुत अच्छी लग रही है। अगर आप नीचे देखोगे तो दोस्तों आपको ब्लैक कलर में इसका बम्पर देखने को मिलता है, जो वो भी बहुत अच्छा लग रहा है। अगर इसके हेडलैम्प्स की बात करें दोस्तों तो इसके lxi variant में भी दोस्तों आपको प्रोजेक्टर LED के साथ दिए गए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। वहीं आपको टर्न इंडिकेटर्स, दोस्तों lxi variant में आपको कोई भी फॉग लैंप ऑफर नहीं किए गए हैं, पर इसमें आप आफ्टर मार्केट भी उसे लगवा सकते हो। तो चलिए अब बात करेंगे इसके साइड प्रोफाइल की। तो दोस्तों साइड से कार कुछ ऐसी दिखती है। ये आपको दोस्तों बॉडी कलर्ड ही ORVMs देखने को मिल जाते हैं, उसी के साथ टर्न इंडिकेटर्स। इस वाले वेरिएंट में दोस्तों आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVMs देखने को मिल जाते हैं। यही दोस्तों ये आपको बॉडी कलर्ड ही इसके डोर हैंडल्स देखने को मिलते हैं। अगर दोस्तों इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो वो आपको 200 mm का देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों बहुत अच्छा है। अगर दोस्तों इसके टायर प्रोफाइल की बात करें तो इसके lxi variant में भी आपको 16 इंच के स्टील रिम्स दिए गए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके पीछे वाले व्यू की। तो दोस्तों पीछे से कार कुछ ऐसी दिखती है। दोस्तों देख रहे हो इसके lxi variant में भी आपको शार्क फिन एंटीना दिया गया है। कितनी अच्छी बात है दोस्तों, देख रहे हो lxi variant में कितना Value For Money है। अब दोस्तों अगर बात करें इसके रियर व्यू की तो पीछे से कार कुछ ऐसी दिखती है, जहां आपको सेंटर में फिर से सुजुकी का लोगो देखने को मिल जाएगा, उसी के नीचे brezza की पूरी बैजिंग देखने को मिलती है। यहीं इसके टेल लैंप्स की बात करें तो वो आपको LED में देखने को मिलते हैं पूरे। और दोस्तों अगर आप इस यहाँ नीचे नजर डालते हो तो वो आपको ब्लैक कलर में इसका बम्पर देखने को मिलता है। उसी के साथ दोस्तों 4 पार्किंग सेंसर्स भी देखने को मिल जाएंगे, 2 रिफ्लेक्टर्स, नीचे टोइंग हुक। बहुत अच्छी बात है दोस्तों। हाँ दोस्तों एक चीज बताना भूल गया, यहाँ आपको एक स्पॉइलर भी देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं दोस्तों कार के इंटीरियर में। तो दोस्तों ऐसा दिखता है कार का कुछ फ्रंट डोर। ये हो गए आपके ORVMs के कंट्रोल्स। दोस्तों brezza के lxi variant में आपको 4 पावर विंडोज देखने को मिलते हैं, उसी के साथ ये हो गए उसके कंट्रोल्स। यहाँ पर आपको एक ट्विटर भी देखने को मिल जाएगा, उसी के साथ साथ एक स्पीकर भी हो गया। दोस्तों इस कार के चारों डोर्स के साथ आपको एक एक स्पीकर देखने को मिलता है, उसी के साथ इसके लेफ्ट और राइट में ट्विटर्स देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों ये हो गई यहाँ पर दोस्तों इसके फ्रंट डोर में कुछ स्टोरेज देखने को मिल जाती है, उसी के साथ साथ एक बॉटल होल्डर भी देखने को मिलता है। तो उसी के साथ साथ दोस्तों ऐसा दिखता है कार का फ्रंट डोर। अब चलते हैं कार के अंदर।
तो दोस्तों ऐसा दिखता है कार का स्टीयरिंग व्हील, जिसे आप अपने कंफर्ट के हिसाब से ऊपर नीचे भी सेट कर सकते हो। ऐसा दिखता है दोस्तों कार का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो दोस्तों पर्सनली बताऊं तो मुझे तो बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। इसी के साथ साथ इसमें आपको कुछ इंफॉर्मेशन भी देखने को मिल जाती हैं, जैसे आप यहाँ पर इसे देख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ इसके कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, idle start stop button, traction controls. उसी के साथ साथ दोस्तों ऐसे दिखते हैं कार के कुछ एसी वेंट्स। ये हो गए चार एसी वेंट्स आपको फ्रंट में दिए गए हैं दोस्तों। और दोस्तों हाँ, ये एक बात तो मैं बताना भूल गया इसके Value For Money के चक्कर में कि इसमें आपको दोस्तों दो एयरबैग्स देखने को मिलते हैं। ये एक इसके दोस्तों स्टीयरिंग व्हील में हो गया और पैसेंजर के लिए यहाँ पर हो गया। तो ये हो गए दोस्तों इसके हेडलाइट के कंट्रोल्स और ये हो गए इसके वाइपर के कंट्रोल्स। दोस्तों अगर ऊपर इसकी बात करें तो इसके सनवाइजर में आपको कोई भी मिरर ऑफर नहीं किया गया है, ना तो ड्राइवर के लिए और ना ही पैसेंजर के लिए। इसी के साथ साथ दोस्तों इस वाले वेरिएंट में आपको मैनुअली आईआरवीएम देखने को मिलता है। यहाँ पर दोस्तों आपके लिए कोई भी स्टेरियो ऑफर नहीं किया गया है, वो आप आफ्टर मार्केट भी लगवा सकते हो। ये हो गया दोस्तों इस कार का मैनुअल एसी। यहाँ पर दोस्तों कुछ स्टोरेज भी आपको देखने को मिलती है, यहाँ आप कुछ भी रख सकते हो। दोस्तों ये कार भी आपको five speed manual gear box के साथ आती है। उसी के साथ साथ ऐसा दिखता है गियर नोब, तो दोस्तों मुझे तो बहुत ही प्यारा लग रहा है, प्रीमियम सा लग रहा है कुछ। यहाँ पर दोस्तों दो कप होल्डर्स हो गए, ये वो आपको देखने को मिलते हैं। ये हो गई दोस्तों कार की हैंड ब्रेक। आपको दोस्तों और भी कुछ स्टोरेज देखने को मिल जाती है। दोस्तों स्टोरेज की कुछ कमी नहीं है, बहुत स्टोरेज देखने को मिलती है। उसी के दोस्तों हाँ स्टोरेज से मुझे ध्यान आया, देखना दोस्तों इसका ग्लव बॉक्स कितना स्टोरेज देखने को मिलती है उसमें आपको देख रहे हो कितना बड़ा दिया गया है। तो चलिए दोस्तों कुछ ऐसा दिखता है कार का इंटीरियर जो आप देख सकते हो। दोस्तों ये तो हो गई कार के फ्रंट की बात, अब चलते हैं कार के पीछे। ये हो गया दोस्तों कार का पीछे वाला डोर, जहां पर आपको एक पावर विंडो का स्विच देखने को मिल जाता है और एक बोतल होल्डर के लिए स्टोरेज भी देखने को मिल जाती है। और ये हो गया दोस्तों स्पीकर, और एक आपको उधर भी देखने को मिलता है स्पीकर। तो चलिए इसके अंदर चलते हैं। तो दोस्तों कार कुछ पीछे से ऐसी दिखती है। यहाँ पर दोस्तों इसके पीछे आपको एक लैंप भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसमें आपको पीछे भी एसी वेंट्स ऑफर किए गए हैं। आपको दोस्तों कंफर्ट का पूरा ध्यान रखा गया है इसके LXI variant में, तभी तो ये इतना Value For Money है। तो चलिए दोस्तों इसका बूट स्पेस भी आपको दिखाना तो बनता है ना। तो चलिए इसका बूट स्पेस देख लेते हैं। दोस्तों इसका बूट स्पेस तो आपको काफी देखने को मिल जाता है, जो कि 328 लीटर का है। यहीं पे आपको एक स्पेयर व्हील भी देखने को मिलता है। दोस्तों इसके बेस में भी आपको 16 इंच का स्पेयर व्हील दिया गया है, बहुत अच्छी बात है। तो इसे कर देते हैं बंद। अब देखते हैं दोस्तों कार का इंजन।
तो चलिए दोस्तों इसका इंजन देख लेते हैं। तो दोस्तों इसमें आपको चौदह सौ बासठ सीसी का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन देखने को मिल जाता है, जो कि 103 बीएचपी की पावर और 136 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। तो ये है दोस्तों मारुति की ब्रेजा, जिसका वेरिएंट है LXI। और इस कार का एक्स शोरूम प्राइस आठ लाख उनतीस हजार से लेकर चौदह लाख चौदह हजार तक चला जाता है। तो दोस्तों वीडियो को रखते हैं इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।